नमस्कार। UPTET 2021 के अपडेट के लिए काफ़ी लोग परेशान हैं, साथ ही नेक्स्ट डेट क्या मिली है, काफ़ी लोग परेशान हैं, व्हाट्सएप या फ़ोन कर रहे हैं, तो अपडेट देने के लिए इसलिए मैं सोचा कम्प्लीटली अपडेट दे दूं। और साथ ही काफ़ी लोगों के सवाल हैं जो मैं रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूं, इसलिए स्क्रीनशॉट लेके मैंने वीडियो में ही ऐड कर लिया है। ठीक है, मैं इस पर पढ़ देता हूँ। मोनी यादव, मोनी यादव जी का सवाल है कि अपर प्राइमरी में डेट कब लगी है, तो अपर प्राइमरी की जो आपकी डेट है वो पंद्रह दिसंबर संभावित डेट लगी हुई है। मोनी यादव जी। जे एस सिंह रोज बस डेट, भाई आप, मैं समझ रहा हूँ जे एस सिंह जी, आपका जो गुस्सा है और जो पीड़ा, जो दर्द है वो गुस्से के रूप में निकल रहा है, मुझे बुरा नहीं लग रहा है, मैं समझ सकता हूँ आपका दर्द। और मैं यही कहना चाहूँगा कि थोड़ा सा बस धैर्य रखना होगा हमें और आपको, हम सबको, ठीक है। बाकी चीज़ें तो थोड़ा सा धैर्य रखिए, आज नहीं कल सुनवाई ज़रूर होगा। इंद्रजीत परागराज, हद हो गई आपकी कोर्ट की फैसला सर जी, ये क्या हो रहा रोज़ रोज़। जी इंद्रजीत जी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि ये कोर्ट के कोर्ट की वजह से काफ़ी समस्या और काफ़ी दिक्कतें हमें और आपको, हम सबको आ रही है, मुझे पता है, और हम सभी परेशान हैं कहीं ना कहीं। तो मतलब देखिए, हम कोर्ट के बारे में कुछ कह भी नहीं सकते। सबसे बड़ी समस्या हम लोगों के पास ये है, या समस्या कहें या विडंबना कहें, हम कोर्ट के बारे में कुछ भी नहीं कह सकते हैं। बस ये है कि कोर्ट चाहे जिस तरीके से भी सुनवाई करे, डेट लगाए, हटा दे, तो हमें एक्सेप्ट ही करना पड़ता है। ये हमारी मजबूरी है, ये हमारी नहीं, ये हम सब की, पूरे देश की मजबूरी है, ठीक है। और पूनम त्रिपाठी त्रिपाठी जी, जल्दी फैसला हो। जी पूनम जी, बिल्कुल कोशिश है जल्दी फैसला होगा। मनोज सैनी, आ, सरकार चाहती ही नहीं है, बिल्कुल एक्यूरेट आपने मनोज भाई जो आपने कहा ना, बिल्कुल दिल की बात छीन ली आपने। मृदुल मिश्रा जी, दो हज़ार उन्नीस वाला, मृदुल भैया डेट लगी हुई थी, उस पर सुनवाई भी हुई और बहस भी हुई, और UPTET 2019 वाले पे आ, वो आ, क्या कहते हैं, एक्सपर्ट की राय मांगी गई है, जो 12 तारीख को डेट फिक्स हो गई है, और वो डेट आपकी है 12 जनवरी, ठीक है। मैं उसके लिए स्पेशल वीडियो डालूंगा, आप घबराएं नहीं, ठीक। आ, मैं उसके लिए स्पेशल वीडियो डाल दूंगा। और बारह तारीख, बारह जनवरी को डेट फिक्स हुई है, मतलब डेट फिक्स हुई है तो एक संभावना बन गई है कि राय के एक्सपर्ट की राय ली जाएगी बारह जनवरी को, और जो मतलब नंबर इशू, जो भी कॉमन नंबर मिलने होंगे वो बारह जनवरी को, मतलब पूरा चांस है कि नंबर इशू हो जाएगा, ठीक। और साथ साथ ही मैं 2021 वालों को ये कहना चाहूँगा कि जैसे 2000 मृदुल मिश्रा जी हैं, साथ में हमारे 2019 वाले के लिए अपडेट ले रहे हैं, सेम थोड़ी सी सब्र बस रखने की ज़रूरत है, आज नहीं कल अपडेट ज़रूर आएगा। अब देखिए डेट फिक्स हो गई ना, और एक्सपर्ट की राय मांग ली गई है। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कॉमन नंबर ज़रूर बढ़ेंगे, थोड़ा सा धैर्य रखना होगा तो कुछ ना कुछ संभवतः हम सबके साथ अच्छा ही होगा। बस यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ आप लोगों से, ठीक। और आगे का जो भी अपडेट है मैं हमेशा आप लोगों को अवेलेबल करवा देता हूँ, उसके लिए कभी पीछे नहीं हटा हूँ। थोड़ा सा 2019 की तरह, मतलब ये नहीं कह रहा हूँ 2019 जो लेट हुआ था ना, वो लेट हुआ था कोरोना की वजह से, ऐसा नहीं कि अपने आप लेट हो गया था, लेकिन 2021 वाला फैसला जल्दी होगा, जितना जल्दी हो सके, ठीक है। अगला आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन में आशुतोष पांडे, इन्होंने लिखा है कि सरकार के साथ कोर्ट भी स्टूडेंट के साथ न्याय नहीं करती। ये देखिए, आपका कमेंट मैं गलत नहीं कह सकता हूँ, हंड्रेड परसेंट सत्य है। और आज हम सभी गुमराह हो रहे हैं और जो रियलिटी है, जो लोग समझ रहे हैं उन्हें पता है कि हाँ हम लोगों के साथ क्या हो रहा है। और आपका आपका कहना बिल्कुल सही है, मैं आपका दुख समझ सकता हूँ। फिर असद खान सर, 2021 का बताओ सर, आपसे बहुत उम्मीदें हैं। असद भाई मैं समझ सकता हूँ, मतलब इस पे भी डेट लगी है, लगातार डिटेल मिल रही है, आज नहीं कल सुनवाई ज़रूर होगी, बस थोड़ा सा धैर्य रखना होगा। और अब इससे ज़्यादा क्या कहें, तकलीफ़ तो होती है यार, कभी-कभी तो मुझे खुद ही मन नहीं करता कि नेगेटिव कमेंट्स आते हैं तो मैं कभी ये सोचता ही नहीं कि वीडियो डालूं, लेकिन मजबूरी है, सोचता अगर मैं नहीं भी डालूँगा तो भी आ, हमारे साथ के ही लोगों का नुकसान है, तो इसलिए मजबूरन वीडियो डालना पड़ता है। संगीता यादव जी, संगीता जी धन्यवाद। और उदय उदय प्रयाप, आपका एडवोकेट कोर्ट से कहे अब 2017 में जिन क्वेश्चन पर मार्क दिए तो 2021 में क्यों नहीं? उदय भाई आपका कहना बिल्कुल सही है, लेकिन देखिए कुछ टर्म्स ऑफ कंडीशंस होते हैं जो मैंने वीडियो बना के बहुत पहले समझाया हुआ था कि 2017 के सेम मैटर पे आप नहीं जा सकते हो। बहुत सिंपल, उस समय 2017 में जो क्वेश्चन थे उस पर एविडेंस नहीं प्रस्तुत कर पाया था आयोग, तो उस पर कुछ नंबर इशू हुए थे। लेकिन 2021 वाले मैटर में जिन क्वेश्चनों पे विवाद है उन क्वेश्चनों पे कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ एविडेंस एक्सपर्ट की राय दे रहा है आयोग, तो उस पर यही विवाद है। और हम छात्र अपनी तरफ से कुछ एविडेंस दे रहे हैं, जिसके लिए दोनों तरफ से लड़ाई है, ठीक है। तो बात रखी गई है। और रहे, देखिए एक बात मैं और कहना चाहूँगा कि इतना भी आसान नहीं है कि आ, मतलब कोई कोर्ट ऐसा थोड़े है कि हम जाके कोर्ट को कुछ भी ऐसे ही बहुत नॉर्मल बता देंगे, बताने से नहीं होगा। डेट लगती है, वो चीज़ें कोर्ट को भी पता है, लेकिन अब वो बात बताई भी जा चुकी है, ठीक है। आशुतोष पांडे जी, आखिर कब तक होगा न्याय? आशुतोष भाई मैं आपका दर्द समझ सकता हूँ और मैं मैं भी यही उम्मीद करता हूँ कि जितना जल्दी हो सके न्याय हो, क्योंकि काफ़ी लोग परेशान हैं, काफ़ी लोग चाहते हैं कि इस पे जल्द से जल्द निर्णय आ जाए। और फाइनली आप लोग केस स्टेटस देख सकते हैं कि This case is likely to be listed on चौदह दिसंबर 2022। तो 2022 वाले में मैं यही कहना चाहूँगा कि जो डेट लगी हुई है ना, लाइकली संभावित डेट है चौदह तारीख को, तो आज दस तारीख है, चार दिन का समय है, इसके बीच कहीं ना कहीं वो डेट क्लियर हो जाएगा। तो डेट क्लियर होने के बाद सब कंप्लीट हो जाएगा। कंप्लीट होकर शो करेगा कि कौन से बेंच में लगा है। अभी तो फ़िलहाल जस्टिस आशुतोष श्रीवास्तव सर के ही कोर्ट में लगता है, तो प्रेजेंट उनके कोर्ट में लग रहा है। जब बदलाव होगा तो देखा जाएगा। बाकी चीज़ें मैं कल वीडियो में अपडेट कर दूंगा। वीडियो में अपडेट दो हज़ार उन्नीस वाला भी और अपर प्राइमरी वाला भी। धन्यवाद।